हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही डिलीशियस एकदम brand new breakfast recipe which is potato disc. जी हाँ, ये बिल्कुल नई रेसिपी है और मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ आपने इससे पहले ये डिश कभी नहीं ट्राई करी होगी। तो मेरे कहने पर प्लीज़ ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कैसी लगी आपको ये रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही इजी है फ्रेंड्स, आप बहुत ही आसानी से इसे बना लेंगे सिर्फ 15 मिनट्स में और 1 टीस्पून ऑयल से आपकी पूरी फैमिली का breakfast बन जाएगा। तो इसके लिए हमें चाहिए 1 बोल सूजी। आप सूजी पतली बारीक सूजी ही लें। अब हमें इसमें डालनी है कर्ड। तो हमने जितनी सूजी ली है उतनी ही हम इसमें दही ऐड करेंगे। तो 1 कप सूजी के साथ हमने 1 कप दही इसमें ऐड कर दी है। फ्रेंड्स, आपके दही खट्टी नहीं होनी चाहिए, ये है मेरी टिप नंबर 1। और ये रूम टेम्परेचर पे ही यूज़ करी है मैंने दही। अब दोनों को अच्छे से मिक्स कर लें और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक रहेगी, हम बाद में इसमें वाटर ऐड करेंगे। अभी हमने डाला है इसमें सिर्फ 2 टेबलस्पून ऑफ वाटर और इसको मिला के इसे अच्छे से विस्क करें कुछ इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, सूजी थोड़ा पानी पी लेती है, तो जब हम इसे सेट करने के लिए रखेंगे उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिलाएं, अच्छे से मिक्स करें और फिर हम इसको रखेंगे सेट होने के लिए। देखिए कुछ इस तरीके से। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप एक बार ये बना के देखेंगे तो आप हमेशा यही ट्राई करेंगे। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे, प्लेट से कवर करें और साइड में रख दें। अब नेक्स्ट हमें चाहिए इसमें 2 पोटैटोज़। हमें आलू को उबालना है। देखिए मैंने आलू उबाल के रख लिए हैं। यहाँ है मेरे टिप नंबर 2, आपको आलू को ग्रेट करना है फ्रेंड्स, इसे हाथ से मत मैश करिएगा क्योंकि हमें इसका फाइन पेस्ट चाहिए। अब हम इसका मसाला रेडी करते हैं। तो मैंने लिया है पैन में 2 टेबलस्पून ऑयल। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा, तो हमने ऐड किया है हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को थोड़ा क्रैकल होने दें। और अब इसमें डाला है मैंने हाफ टी स्पून मस्टर्ड सीड्स। आप चाहें तो इसमें राई भी ऐड कर सकते हैं, मैंने मस्टर्ड सीड्स ऐड करे हैं। जब ये क्रैकल हो जाए तो इसमें बारीक कटी हुई चिलीज़ डाल दें, हरी मिर्च डाल दें। और अब गया है इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ है मेरी दूसरी टिप फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है कि आपकी प्याज बिल्कुल बारीक कटी हुई हो। अगर आपकी प्याज मोटी होगी तो बाद में जो हमें पोटैटो के लॉग्स बनाने हैं, सिलेंडर्स बनाने हैं, तो वो नहीं बन पाएंगे और जो हमारी potato disc बनेगी उसकी अच्छी शेप नहीं आएगी और वो टूटी हुई आएगी। तो प्लीज़ अपनी प्याज को बिल्कुल बारीक कटें। और अब हम इसे सौटे करेंगे और जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाता इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाएं। देखिए हमारी प्याज अब थोड़ी थोड़ी ब्राउन होने लग गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने ग्रेटेड आलू। देखिए इन्हें आलू को डालकर इसे प्याज के पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लें कुछ इस तरीके से।
अब इसमें जाएंगे कुछ मसाले, तो हम डालेंगे पहले नमक। तो सबसे पहले इसमें जाएगा आधी चम्मच नमक, फिर हम ऐड करेंगे आधी चम्मच red chilli powder, pinch of haldi which is turmeric and half teaspoon coriander powder. और जैसे कि आपको पता है कि मैगी मसाला मेरा फेवरेट है, तो अब मैंने डाला है अ पिंच ऑफ मैगी मसाला जो आपकी रेसिपीज़ के फ्लेवर को एनहांस कर देगा और ये है मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट। सभी मसालों को डालकर अपने आलू को अच्छे से मिक्स कर लें और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लें। यहाँ है मेरी दूसरी टिप फ्रेंड्स, अगर आपके आलू में ऑलरेडी पानी है, क्योंकि आलू बहुत टाइप के आते हैं, तो इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने दें, क्योंकि हमें इस पेस्ट के सिलेंडर्स बनाने हैं, हमें इसके लॉग्स बनाने हैं। तो अगर आपके आलू में पानी होगा फ्रेंड्स तो वो लॉग्स नहीं बन पाएंगे। तो अपने आप पानी को बिल्कुल अच्छे से सुखा लें और सारे मसालों को आलू में मिक्स होने दें। इसे मीडियम फ्लेम पर 2 मिनट तक पकाएं और अब इसमें हम डालेंगे फ्रेश कोरिएंडर लीव्स, जिसका टेस्ट बहुत ही यमी होने वाला है। धनिया डालकर इनको अच्छे से फिर से मिक्स करें और साइड से सारे मसाले को निकाल लें। देखिए मेरे आलू बिल्कुल ड्राई हो गए हैं, इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो अब हम इसको अच्छे से 2 मिनट पकाकर एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हम पैन में इसको नहीं छोड़ेंगे, अदरवाइज़ वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। तो आप इसको 2 मिनट तक चलाएं। जब सारे मसाले इसमें मिक्स हो जाएं तो हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे, कुछ इस तरीके से। अब इसे हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर लें और अब इसमें स्क्वीज़ करेंगे हम हाफ लेमन। सीड्स को अलग कर दें और लेमन को डालने से इसका टेस्ट चटपटा हो जाएगा। फ्रेंड्स, हम इसकी ये फिलिंग रेडी कर रहे हैं जिससे अंदर की डिस्क में गोल्डन कलर आएगा और वो बहुत ही यमी लगता है। आप मेरे कहने पे recipe ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी मेरी ब्रांड न्यू recipe. अब हमारे आलू अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, हमें इसके सिलेंडर्स बनाने हैं, आपको इसके लॉग्स बनाने हैं। तो आप इसे हाथों की मदद से रोल करें और इसे एक सिलेंडर की शेप दे दें कुछ इस तरीके से। बट आपको जो इसकी हाइट और विड्थ का ध्यान रखना है, हमें इसे ग्लासेस में डालना है। तो इसकी जो हाइट है वो आपकी ग्लास की हाइट से कम होनी चाहिए, ठीक है। मैं आपको आगे बताऊंगी, पर आपकी हाइट और विड्थ ग्लास की हाइट और विड्थ से कम होनी चाहिए। अब हमारा बैटर 10 मिनट हो गए हैं, बिल्कुल रेडी है। देखिए उसने सूजी ने सारा पानी ले लिया है। इसमें डालें हाफ टी स्पून नमक, क्योंकि हमने नमक पहले ऐड नहीं किया था। और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके डालें, जैसे आप idli बैटर में डालते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें इसका बैटर रेडी करना है। आप चाहें तो मार्केट से भी idli बैटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें जाएगी इनो। तो जितनी आपकी सूजी है फ्रेंड्स उतनी ही इनो जाएगी। हमने एक बोल सूजी ली थी तो हम इसमें 1 टीस्पून इनो ऐड करेंगे। नाउ इनो के ऊपर हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि उसकी प्रॉपर्टीज़ रेडी हो जाएं, वो रिएक्ट करें। और जैसे आपको पता ही है, हम इनो डालते ही उसकी क्वांटिटी बढ़ जाती है, सूजी फूल जाती है। तो इसे अच्छे से विस्क करें, 2 मिनट तक हिलाएं और इनो डालते ही आपको इसे ग्लास में ट्रांसफ़र करना है फ्रेंड्स।
देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है अब, जैसे idli बैटर में होती है। इसे 2 मिनट तक फेंटें और अब हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे ग्लास में। तो फ्रेंड्स, हम अपनी idli बनाएंगे ग्लासेस में। तो मैंने यहाँ लिए हैं स्टील के ग्लासेस और उनको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है। ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, इसको मिस मत करिएगा, अदरवाइज़ आपके सिलेंडर्स बिल्कुल भी ठीक से बाहर निकल कर नहीं आएंगे और वो चिपक जाएंगे। तो मैंने यहाँ लिए हैं 2 ग्लासेस और यहाँ पे सबसे पहले हमें अपना डालना है idli बैटर। तो आप अपने ग्लासेस को हाफ इसमें से फिल कर लें कुछ इस तरीके से। और अब हम अपना सिलेंडर लेंगे, पोटैटो का लॉग लेंगे और इसके अंदर रखेंगे। तो आपको अपने हाथों से थोड़ी सी शेप ऐसे सेट करनी है कि उसकी हाइट ग्लास की हाइट से कम हो, क्योंकि हमें इसके अंदर डालना है। देखिए बिल्कुल नीचे तक इसको दबा दें, तभी आपकी potato disc की रिंग्स बहुत कलरफुल आएंगी। और फिर से ऊपर से इसको कवर कर दें। यहाँ है मेरी नेक्स्ट स्टेप फ्रेंड्स, हमें बस ऊपर से कवर करना है, पूरे ग्लास को फिल मत कीजिएगा because जब आप इसको स्टीम करेंगे तो वो ऑलरेडी पूरे ग्लास तक ऊपर तक आ जाएगा। ऐसे ही मैंने अपने दूसरे ग्लास को करा है, पहले हाफ फिल किया है, फिर इसमें लॉग डाला है और फिर से ऊपर से हमने इसमें अपना सूजी बैटर डाल दिया है। अगेन फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, ग्लास को पूरा फिल नहीं करना है, हमें थोड़ी सी स्पेस ऊपर से खाली छोड़नी है। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बड़ा सा वेसल और इसमें रखी है ये एल्यूमिनियम की सिलेंडर। अब इसमें हम रखेंगे अपने ग्लासेस और मैंने इसमें डाला है पानी। इतना पानी आपको डालना है फ्रेंड्स कि 10 मिनट तक वो बॉयल हो सके। आप चाहें तो एक स्टीमर भी यूज़ कर सकते हैं, कुकर में भी बना सकते हैं जैसे आप idli बनाते हैं। और अब इसको हम कवर कर देंगे एक लिड से और 10 मिनट के लिए इसको रख दें। देखिए फ्रेंड्स कितने सुंदर हमारे सिलेंडर्स निकल कर आए हैं। I am sure मैंने जैसे अपनी लास्ट वीडियो में बताया था आपको कैसे चेक करना होता है, आप टूथपिक से चेक करके देखेंगे। अगर आपकी टूथपिक बिल्कुल नीट निकल कर आई है तो मतलब आपकी idli रेडी है। और क्योंकि हमने ग्रीस किया था फ्रेंड्स तो बिल्कुल मत डरिएगा, आपका सिलेंडर्स बिल्कुल एक बारी में ही बाहर निकल आएगा कुछ इस तरीके से। आप चाहें तो इसको ऐसे कट कर कर भी अपनी चटनी के साथ, ग्रीन चिल्ली के साथ खा सकते हैं, पर मैं इसमें लगाऊंगी एक तड़का। तो मैंने लिया है फ्राई पैन में फिर से 1 टीस्पून ऑयल और इसमें जाएगा आधी चम्मच जीरा, थोड़ी सी राई और अब मैं इसमें डालूंगी कोरिएंडर लीव्स। अब पहले इसमें मसाले ऐड कर लें, आधी चम्मच नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, अ पिंच ऑफ हल्दी कलर के लिए, थोड़ा सा धनिया हाफ टी स्पून और अब फ्रेशली कोरिएंडर लीव्स इसमें ऐड करें फ्रेंड्स। इसको अच्छे से मिला लें और अब इसमें थोड़ा सा वाटर डालें ताकि वो लिक्विड इफेक्ट आ जाए और हमें अपने रोल्स को इसमें रोल करना है। तो इसको 2 मिनट तक बॉईल करें और अपने सिलेंडर्स लें और देखिए कुछ इस तरीके से इसको रोल करें। आ गया ना इसमें कलर, कितना ही सुंदर गोल्डन कलर आया है। और मैंने दोनों अपने सिलेंडर्स को इसमें रोल कर दिया है और अब ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। बस हमें इसे अब कट करना है और अब मुझसे भी इंतज़ार नहीं हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, इसको ऐसे कट करें और अपने सिलेंडर्स, अपने potato disc बिल्कुल रेडी है।
तो ये थी मेरी आज की brand new recipe जो बहुत ही यमी है और एकदम नई है। मुझे इसका कोई नेम समझ नहीं आ रहा था तो मैंने potato disc रखा है। अगर आपके पास कोई अच्छा सा नेम हो तो मुझे अपने comment section में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.